हेलो एवरीवन, welcome करती हूँ आप सभी का अपने YouTube channel government job genuine notification. RBI means reserve bank of India या भारतीय रिजर्व बैंक में असिस्टेंट पोस्ट के बारे में आज हम इस वीडियो में जानेंगे। भारतीय रिजर्व बैंक में असिस्टेंट पोस्ट भर्ती के लिए क्या बेसिक रिक्वायरमेंट रहती है, जैसे कि इसमें क्या क्वालिफिकेशन रिक्वायर्ड रहेगी असिस्टेंट पोस्ट के लिए, Age limit क्या रहेगी, इसका जो सिलेक्शन प्रोसीजर है वो कितने स्टेजेस में है। वैसे मैं अपने लास्ट वीडियो में बता चुकी हूँ, फिर भी हम इस वीडियो में डिस्कस करेंगे। इसका जो फर्स्ट एग्जाम होता है प्री एग्जाम, उसके बारे में हम इस वीडियो में डिस्कस करेंगे, लाइक कितने मार्क्स का होता है, टाइमिंग क्या रहती है, कौन-कौन से सब्जेक्ट से क्वेश्चन आते हैं, एंड इसी तरह से मेंस एग्जाम के बारे में भी हम जानेंगे। RBI assistant post पर सैलरी क्या रहती है, एप्लीकेशन फ़ीस क्या रहेगी, एंड लास्ट में हम बात करेंगे प्रमोशन की। अगर आप असिस्टेंट पोस्ट पर भर्ती होते हैं तो किस तरह से आपका जो प्रमोशन है वो आपको मिलता है। ओके, सो अभी इसका जो notification है बहुत ही जल्द आने वाला है। 17 मार्च से इसके एप्लीकेशन RBI assistant के ऑनलाइन एप्लीकेशन स्टार्ट हो जाएंगे, यानी कि कल से एप्लीकेशन स्टार्ट हो जाएंगे, जिसका कि शॉर्ट notification रिलीज हो चुका है, मैंने वीडियो अपलोड किया था। सो अगर आप RBI assistant के लिए अप्लाई करना चाहते हैं तो कल से आप इसमें अप्लाई कर सकते हैं, ऑनलाइन एप्लीकेशन स्टार्ट है। और आप इस वीडियो को एंड तक देखिएगा क्योंकि आपको इससे हेल्प मिलेगी, इसमें क्या रिक्वायरमेंट है, किस तरह का जॉब रहेगी या सैलरी कैसी रहेगी, पोस्टिंग कहाँ होगी, ये सारे पॉइंट्स हम इस वीडियो में क्लियर करेंगे। सो चलिए स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले हम Eligibility देखेंगे। तो अगर आप आरबीआई में असिस्टेंट पोस्ट के लिए अप्लाई करना चाहते हैं तो आपका भारतीय नागरिक होना ज़रूरी है, एंड इसके लिए मेल और फीमेल दोनों ही कैंडिडेट एलिजिबल होते हैं, अप्लाई कर सकते हैं। क्वालिफिकेशन, सो आपने ग्रेजुएशन अगर कंप्लीट कर लिया है किसी भी सब्जेक्ट से, किसी भी स्ट्रीम से, then आप इसमें अप्लाई कर सकते हैं। और Age limit की बात करें तो आफ्टर ग्रेजुएशन आप इसके लिए अप्लाई करते हैं, सो इसमें आपकी एज 20 टू 28 ईयर, ये जनरल कैंडिडेट के लिए है। अगर आप रिजर्व कैटेगरी से बिलोंग करेंगे तो 3 years, 5 years, 10 years according to category आपको रिलैक्सेशन मिल जाएगा। ये जो इन्फॉर्मेशन है ये लास्ट notification के अकॉर्डिंग मैं आपको प्रोवाइड कर रही हूँ। जैसे ही इसका लेटेस्ट notification आएगा मैं उस पर भी वीडियो अपलोड करूँगी, सारे पॉइंट्स क्लियर करेंगे। ओके, चलिए अब देखते हैं इसका सिलेक्शन प्रोसेस। तो RBI assistant post के लिए जो सिलेक्शन प्रोसेस रहता है ये 3 स्टेजेस में कंप्लीट होता है। फर्स्ट एग्जाम होगा आपका प्री एग्जाम, सेकंड होता है mains exam एंड थर्ड होता है लैंग्वेज प्रोफिशिएंसी टेस्ट। मैंने अपने लास्ट वीडियो में बताया था कि इसमें आप, क्योंकि ऑल इंडिया की जॉब रहती है, अब आप किसी भी स्टेट से इसमें अप्लाई कर रहे हैं, जिस भी स्टेट से, वहाँ की जो लोकल लैंग्वेज है वो आपको आनी चाहिए, क्योंकि यहाँ पर आपका टेस्ट होता है लैंग्वेज प्रोफिशिएंसी टेस्ट। ठीक, नेक्स्ट अब हम बात करेंगे प्री एग्जामिनेशन की।
सो प्री एग्जामिनेशन में आपके जो क्वेश्चन आते हैं टोटल हंड्रेड क्वेश्चन रहते हैं हंड्रेड मार्क्स के, जिसमें कि इंग्लिश से thirty question thirty marks, numerical ability से thirty five question thirty five marks and reasoning के thirty five question thirty five marks. Timing आपको सिक्सटी मिनट की इसमें दी जाती है, यानी वन आवर्स की टाइमिंग इसमें दी जाएगी। ये हुआ प्री एग्जामिनेशन। नेक्स्ट है mains exam. Mains exam में इसमें जो Topic है, जिस Topic से आपको क्वेश्चन आते हैं वो है mathematics, general awareness, computer, reasoning and English. सभी Topic से या सभी सब्जेक्ट से forty forty question forty forty marks के आते हैं। ओवरऑल 200 क्वेश्चंस रहते हैं 200 मार्क्स के, और टाइमिंग आपको 135 मिनट की टाइमिंग यहाँ पर दी जाती है। जब आप mains exam clear कर लेते हैं तो इसके बाद आपका होता है लैंग्वेज प्रोफिशिएंसी टेस्ट। और जैसा कि आप जिस भी स्टेट से अप्लाई कर रहे हैं उसी लैंग्वेज, वहाँ की जो लोकल लैंग्वेज है वो आपकी होगी, सो उसी लैंग्वेज में आपका प्रोफिशिएंसी टेस्ट होगा। जैसे अगर आप एमपी या यूपी से अप्लाई करते हैं तो इसमें आपका हिंदी लैंग्वेज रहता है। ओके, notification में मेंशन कर दिया जाता है किस स्टेट के लिए कौन सी लैंग्वेज आपको आनी चाहिए, कौन सी लैंग्वेज के लिए आपका टेस्ट होगा। सो आप देख लीजिएगा, आपकी जो भी लैंग्वेज है, आप जिस स्टेट से अप्लाई कर रहे हैं notification में आप उसमें देख सकते हैं और उस स्टेट से आप इसमें अप्लाई कर सकते हैं। नेक्स्ट अब हम बात करेंगे सैलरी की। RBI assistant post के लिए जो इन हैंड सैलरी रहती है तैंतीस हज़ार से छत्तीस हज़ार पर मंथ तक रहती है, क्योंकि यहाँ पर आपका जो H R A T A D A जो रहता है वो आपका डिपेंड करता है आपकी सिटी पर जो अलाउंसेज मिलते हैं। ओके, और वैसे ही मैं अभी आपको बता चुकी हूँ, ये जो इन्फॉर्मेशन है आपको लास्ट notification के अकॉर्डिंग आपको दे रही हूँ। जैसे ही इसका न्यू notification आता है ये सारे पॉइंट्स हम उस notification में भी क्लियर करेंगे। ओके, अब इसके बाद हम बात करेंगे पोस्टिंग की। तो यहाँ पर जो आपकी पोस्टिंग आरबीआई में आपकी कोई भी किसी भी पोस्ट के लिए अगर आप भर्ती हो रहे हैं तो जो पोस्टिंग आपकी होती है वो बिग सिटीज़ में रहती है, मेट्रो सिटीज़ में रहती है। यहाँ पर आपको रूरल एरियाज़ में आपकी पोस्टिंग नहीं रहती है, क्योंकि ये जो बैंक है वो आपको बड़ी बड़ी सिटीज़ में मिलेंगे। ओके, नेक्स्ट हम बात करेंगे प्रमोशन। जब आप RBI assistant post पर भर्ती होते हैं तो इसमें अगर आपकी जो सर्विस है कम से कम तीन साल कंप्लीट हो जाते हैं, उसके बाद आप प्रमोट हो सकते हैं। तीन से चार साल बाद प्रमोशन आपका जो फर्स्ट प्रमोशन रहता है असिस्टेंट मैनेजर पोस्ट पर रहता है। इसके बाद manager, assistant general manager and deputy general manager तक आप इसमें प्रमोशन ले सकते हैं। सो RBI assistant post के बारे में सारे इंपॉर्टेंट पॉइंट हमने क्लियर कर लिए हैं, like required qualification, age limit, exam pattern, posting, salary, promotion. अब अगर इसके लिए एप्लीकेशन स्टार्ट हो रहे हैं और आप इसमें अप्लाई करना चाहते हैं तो कल से इसके एप्लीकेशन स्टार्ट हैं, आप अपडेट रह सकते हैं, आप ऑफिशियल साइट चेक कर सकते हैं, या फिर मैं इस पर डिटेल जैसे ही notification आता है वीडियो अपलोड करूंगी, तो channel को भी subscribe कर सकते हैं। बेल आइकन को प्रेस कर लीजिएगा जिससे आपको notification भी मिल सकेगा टाइम से। Thank you.